आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरट विडियो सिलीशन पाओ। अभी डाउटनोट करें। हाई फ्रेंज, क्वेशन है, निम्ण में से कौन सा सामन प्रजनल आवस्था का सूचक है और मिनार्क और मिनोपोज के बीच विश्दारिक होता है। पहला उप्षिन है मासिक चक्र, दूसरा है अंडोट सर्ग, तीसरा है एस्टरस चक्र, तीसरा है अंडोट सर्ग और चोथा है आर्वपोज करूद। दोस्तो हम सबसे पहले बात करते हैं। प्रजनल आवस्था सूचक की में दो हमारे पास सब्द हैं। एक मिनार्क, मिनार्क का मतलब होता है रिदूसरा या फिर मासिक चक्र का सुरू होना, रिदूसराओं का सुरू होना, ठीक है। इसके बाद आता है दूसरा मेनोपोज, मेनोपोज। पिस्त्रियों में लगबग 50 साल की उमर में अंडोज सर्ग है, वो बंद हो जाता है, और मासिक चक्र भी बंद हो जाता है, उसे हम बोलते हैं मेनोपोज। तो यहाँ पर हम सबसे पहले यह कहें कि किसी भी वैस्क अवस्ता जब स्टार्ट होती है, या प्यूबिरिटी पीरियट जब किसी विस्त्री में स्टार्ट होता है, तो वहाँ पर उनके अंदर हॉर्मोन्स के प्रभाव से मासिक चक्र वो सुरू होता है। इस मासिक चक्र के अंदर अंडोज सर्ग होता है या अंड का उत्सरजन होता है। और यही अंडोज सर्ग है जो है फैलोपियन ट्यूब के अंदर अंड को लेके आने का काम करती हैं। तो हम यह कह सकते हैं मेनार्क और मेनापोज की जो बीच के अवस्ता होती है वहाँ पर मासिक चक्र है वो होता है जो सामा ने प्रजनल अवस्ता का सुचक होता है। इसका आनसर होगा मासिक चक्र दूसरा अप्षिन हम देखते है जो प्रायमेट्स के अलावा जो इस्तंधारी होते हैं उनके अंदर ऑस्ता होता है जिसे हीट पीरियड भी कहते हैं आता यह उप्षिन गलत हो जाएगा ठीक है इसके बाद आता अंडोज सर्ग अंड के उसर और मैनकोस के बीच में विस्तारित नहीं होती है यह सामानता हैं मासिक चक्र के दूरान tap यह गलत हो जाएगा इसके बाद आरहीं और अपर जल्गलत होगा तो यहां पर मासिक16 करें हैं वह हमारा answer कर चछरी से बार भी से लेकर नीट आयाटी जेई वो एडवांस के लेवल तक एक करोड से जादर छात्रों का भरोज़ा आज ही डाउनेट करें डाउटने डाप या वट्चाप करें आपने सारे डाउट्स आच चार्सो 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 पर